नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एक लेटेस्ट डेवलपमेंट में भारत ने Maldives को $8 मिलियन यूएस डॉलर का ग्रांट दिया है और इस ग्रांट के तहत outdoor fitness equipment दी गई है जो कि Maldives के 61 आइलैंड्स में लगाई जाएगी। हम इसी कंटेक्स्ट में बात करने वाले हैं कि भारत के लिए Maldives क्यों इंपॉर्टेंट है और भारत Maldives Relations में क्या-क्या अभी तक हुआ है। सो आइए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से। इसके अलावा आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं इन आईडीज़ के ऊपर। StudyIQ की ऐप लॉन्च हो चुकी है। ऐप के ऊपर UPSC IAS की परीक्षा के लिए स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है, जिसके थ्रू आप घर बैठकर Prelims और Mains दोनों की तैयारी कर सकते हैं। इसके ऊपर अट्रैक्टिव ईएमआई ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। सो जल्दी से जाइए, इस ऐप को डाउनलोड कीजिए और इन कोर्सेज का फ़ायदा उठाइए। Right, so as you can see, ये हैंडिंग ओवर सेरेमनी हुई। ये India's high commissioner to Maldives हैं संजय सुधीर, जिन्होंने हैंडिंग ओवर सेरेमनी की 13 जुलाई को, और ये हैंडिंग ओवर सेरेमनी हुई थी माले में। Male which is the capital of Maldives, वहाँ पर ये हैंडिंग ओवर सेरेमनी हुई थी from the Republic of India to the Republic of Maldives. Right. So यहाँ पर अगर आप देखें Maldives के बारे में थोड़ी सी Static जानकारी, ये बेसिकली एक स्मॉल आइलैंड नेशन है, आपको मालूम होगा साउथ एशिया में लोकेटेड है, दक्षिणी एशिया में स्थित है ये, और Arabian Sea of the Indian Ocean में ये लोकेटेड है। अगर हम Maldives की बात करें तो Maldives एक कोरल आइलैंड है। कोरल रीफ्स के बारे में आपने पढ़ा होगा, कोरल्स तीन तरह के होते हैं, फ्रिंजिंग रीफ्स, बैरियर रीफ्स और अटॉल्स। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अटॉल्स की, जो कि हैबिटेबल कोरल आइलैंड्स होते हैं, जिसमें से Maldives एक तरीके का हैबिटेबल कोरल आइलैंड है। इसमें एक और एग्जाम्पल जिसके बारे में आप फेमिलियर होंगे, दैट इज़ लक्षद्वीप। भारत में जो लक्षद्वीप आइलैंड है ये भी एक अटॉल है और ये भी एक हैबिटेबल आइलैंड है, वेरी सिमिलर Maldives है। Maldives में लगभग 1200 से भी अधिक कोरल आइलैंड्स हैं जो कि यहाँ पर पाए जाते हैं। अगर हम इसके नदर्न मोस्ट अटॉल की बात करें तो ये इसका नदर्न मोस्ट अटॉल है और इसका सदर्न मोस्ट अटॉल है Addu atoll, which is very very important. ये भी हाल ही में न्यूज़ में था, इसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे आगे जाकर। अब हम बात करते हैं कि Maldives भारत के लिए अहम क्यों है, यानी कि यहाँ पे स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस Maldives की क्या है। इसमें कुल मिला के तीन कारण आते हैं, energy lanes, rising Chinese influence और Indian diaspora. Let us discuss them one by one. सबसे पहले एनर्जी लेन्स की बात करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं Maldives, यहाँ पे इसकी लोकेशन है। ये पूरा का पूरा एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखें जितनी भी ऑयल ट्रांसपोर्टेशन होती है वो इसी एरिया से होती है और इंडिया के लिए भी सारी की सारी ऑयल ट्रांसपोर्टेशन इसी इलाके से होती है और Maldives उस इलाके के एक सेंट्रल पार्ट में लोकेटेड है। So basically to ensure uninterrupted supply of energy to India, it becomes important कि हमारे संबंध Maldives के साथ अच्छे रहें और अच्छे आगे भी जाकर हम कंटिन्यू करें, राइट।
Second thing is rising Chinese influence. Obviously जब चाइना जैसी पावर इंडियन ओशन रीजन में अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ा रही है, स्पेशली अगर हम देखें लगभग 10 साल से चाइना अपनी प्रेजेंस को बढ़ाने की कोशिश कर रही है और यहाँ पर चाइना गल्फ ऑफ एडन तक अपने एंटीसिप एंटी पायरेसी ऑपरेशंस को लेकर जा चुकी है। और इसमें सबसे बड़ा रोल रहा है Maldives के पुरानी रेजीम का, जिसमें जो Maldives के प्रेसिडेंट यमीन थे 2018 के पहले, वो काफ़ी चाइना के नज़दीक थे। इसके चलते भी Maldives की इंपॉर्टेंस इंडिया के लिए काफ़ी बढ़ चुकी है। It becomes much more and important right now कि हम अपने रिलेशंस को Maldives के साथ और भी इंप्रूव करें और भी बेटर करें। और तीसरा इंपॉर्टेंट रीज़न है इंडियन डायस्पोरा। आपको जान के हैरानी होगी कि लगभग 25,000 से भी ज़्यादा भारतीय नेशनल्स लिव इन Maldives, जिसकी वजह से Maldives को काफ़ी फ़ायदा होता है। Indian tourist also accounts for close to 6% of tourist Maldives receives every year. यहाँ पर आप देख सकते हैं Maldives का ये रहा एरिया जहाँ पर परसेंटेज ऑफ इंडियंस इन सभी कंट्रीज़ में है। सो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि Maldives के साथ हमारे लिंग्विस्टिक, कल्चरल और रिलीजियस लिंक्स भी हैं और इसके अलावा रणनीतिक तौर पर भी Maldives हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसी इंपॉर्टेंस को रियलाइज़ करते हुए भारत ने अपने रिलेशंस को किस तरीके से इंप्रूव करना स्टार्ट किया। बेसिकली टॉकिंग अबाउट 1965, उस टाइम पर India was the first among the various countries to recognise Maldives after its independence as a country and to establish diplomatic relations with the country. So India पहला वो देश बना जिसने कि Maldives के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस को अटैच करना शुरू किया। Since then India and Maldives have developed close strategic, military, economic and cultural relations और हम कंटिन्यू भी कर रहे हैं। इसमें कुछ कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो कि आपको मैं बताना चाहूँगा। सबसे पहले बात करते हैं ऑपरेशन कैक्टस की। नवंबर 1988 में क्या हुआ कि लगभग 80 armed militants of the People's Liberation Organisation of Tamil Eelam, जिसके बारे में आपने सुना होगा, जो कि श्रीलंका और तमिलनाडु के कुछ एरियाज में, मेनली श्रीलंका में और तमिलनाडु के कुछ एरियाज में एक्टिव थी, उन्होंने इन्फिल्ट्रेशन करनी शुरू की Maldives में। और जब ये इन्फिल्ट्रेशन करनी स्टार्ट हुई थी तो यहाँ पर बेसिकली ये उस टाइम के जो प्रेसिडेंट थे अब्दुल गयूम, काफ़ी फेमस प्रेसिडेंट रह चुके हैं Maldives के, उनकी रजीम को हटाने की कोशिश कर रहे थे। इमीडिएटली गयूम ने भारत से हेल्प मांगी 3 नवंबर को और उस टाइम पे भारत के प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी ने ऑर्डर किया 1600 ट्रूप्स को कि वो जाके मदद करेंगे मालदीवियन गवर्नमेंट की। इस पूरे ऑपरेशन का नाम था operation Cactus. Indian forces arrived within 12 hours of the request for the aid being made. और उसके बाद वो जो कू का अटेम्प्ट था जिसमें कि वो गयूम की गवर्नमेंट को हटाना चाहते थे, उस अटेम्प्ट को उन्होंने ख़त्म किया and achieved full control of the country within few hours. So ये पहला ऑपरेशन था जहाँ पे हमारी रिलेशंस एक तरीके से Maldives के साथ इंप्रूव हुए। उसके बाद आती है 2014 की माले ड्रिंकिंग वाटर क्राइसिस। काफ़ी फेमस रही थी ये क्राइसिस। और उस टाइम पर क्या हुआ कि माले, जैसा कि आपको मालूम है, Maldives बेसिकली कोरल आइलैंड्स हैं, तो आसपास पीने का पानी उपलब्ध नहीं है, किसी भी तरीके का फ्रेश वाटर का सोर्स वहाँ पर अवेलेबल नहीं है। सो बेसिकली उस टाइम पर जब ये संकट आया, पीने के पानी का संकट आया, तो भारत ने यहाँ पे हेल्प ऑफर की। In the wake of this crisis on 4 December 2014, following collapse of the island's only water treatment plant, Maldives urged India for immediate help. और इंडिया ने इमीडिएटली हेल्प सेंड की। यहाँ पर India came to rescue by sending its heavy lift transporters such as C seventeen Globemaster, I L seventy six carrying bottled water. यहाँ पे I N S Sukanya, I N S Deepak, कई सारे और यहाँ पर गए। और यहाँ पर यही नहीं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, डीसैलिनाइजेशन प्लांट्स जो कि इन I N S के ऊपर लगे हुए हैं, उनको वहाँ पे प्लांट किया गया, जिसके थ्रू वहाँ पर पानी की सप्लाई को मेंटेन किया गया और Maldives को ये इंश्योर किया गया कि हम आपको पानी की सप्लाई देते रहेंगे। तो ये बहुत बड़ा कदम था जो कि भारत ने यहाँ पे लिया 2014 में, जिससे हमारे रिलेशंस और इम्प्रूव हुए। उसके बाद 2014 के बाद से लेकर 2018 तक हमारे रिलेशंस लगभग ख़राब रहे, because Maldives के जो प्रेसिडेंट थे उनका नाम था यमीन। यमीन काफ़ी हद तक प्रो चाइना थे, जिसकी वजह से हमारे संबंध Maldives से थोड़े बिगड़ गए थे। इनफैक्ट इतने बिगड़ गए थे कि मार्च 2015 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी विजिट को कैंसिल किया because political atmosphere was not considered to be conducive. In fact यहाँ पे जो हालात हैं वो बिगड़ते बिगड़ते यहाँ तक आ चुके थे कि Maldives refused India's invitation to the biennial 8 day naval exercise Milan. यहाँ पर भी Maldives ने आने से इनकार कर दिया। सो कुल मिला के आप कह सकते हैं कि हमारे रिलेशनशिप थोड़े ख़राब हो गए थे। लेकिन 2018 के बाद हमारे रिलेशन फिर से इंप्रूव होना स्टार्ट हुए जब Maldives के नए प्रेसिडेंट आए जिनका नाम है इब्राहिम मोहम्मद सोली। इब्राहिम मोहम्मद सोली के अंडर हमारे रिलेशनशिप्स काफ़ी इंप्रूव हो गए। In fact India was one of the first countries to congratulate Ibrahim Mohamed Solih after provisional results of the Maldives president elections were released in 2018, right. इनके चलते हमारे रिलेशनशिप्स किस तरीके से इंप्रूव हुए हैं, वेरी इंपॉर्टेंट टू नोट, जब प्रधानमंत्री मोदी दोबारा इलेक्ट होने के इलेक्ट होकर पीएम बने 2019 में, तो उसके बाद इन्होंने पहली फॉरेन विजिट की Maldives को। After being sworn in as PM for the second time, Modi made his first overseas visit to the Maldives. यही नहीं, यहाँ पे PM Modi was conferred with the Maldives highest honour rule of Nishan Izzuddin during her visit. तो ये भी बेसिकली दिखाता है कि किस तरीके से हमारे संबंध और इंप्रूव हो गए। इसके बाद एक मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि हम दोनों के बीच में होती है, India Maldives joint military exercise, जिसका नाम है एक्यूवेरिन 2019, was successfully completed in October 2019 in Pune. इसकी फोटो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये एक्सरसाइज पुणे में हुई थी जहाँ पे Maldives और इंडिया के सोल्जर्स इन्वॉल्व थे। So the 14-day joint training exercise has that commenced on October 7 included joint training of the contingents in counter-insurgency and counter-terrorism operations in semi-urban environment. So ये भी एक काफ़ी अच्छी अचीवमेंट थी with regards to the relations between the two countries. यही नहीं, अल्टीमेटली अड्डू टूरिज्म जोन की बात करें तो हाल ही में फरवरी 2020 में 5 एमओयू साइन किए गए थे, जिसमें भारत और Maldives ने एमओयू साइन किए कि हम अड्डू अटॉल को एक टूरिज्म जोन की तरह डेवलप करेंगे at a cost of 2.49 million US dollars. The tourism zone is expected to generate local employment and enhance eco tourism opportunities in Addu. So as you can see, कई सारी डेवलपमेंट्स हुई और कोरोना वायरस के चलते भी ऑपरेशन संजीवनी के चलते अप्रैल 2020 में, जिसमें इंडियन एयरफोर्स ने और इंडियन आर्मी ने काफ़ी हेल्प की, लगभग 6.2 tons of essential medicine and hospitable consumables इनको पहुंचाया गया फ्रॉम इंडिया टू माले। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ थी जो कि ड्यूरिंग एक ऐसे टाइम पे हुआ जब उस कंट्री को हमारी ज़रूरत थी। So basically you can see that yes, India and Maldives share ethnic, linguistic, cultural, religious and commercial links, और हम दोनों को इस गुड और हार्मोनियस रिलेशंस को मेंटेन करना होगा so that the economic development for both the countries and peace of Indian Ocean region is maintained. इसी नोट पे इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। Thank you for listening, stay tuned and stay safe. नमस्कार।